जय हिंद। तो आज हम हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी के कुछ रिपीटेड जो हिंदी के क्वेश्चंस पूछे गए हैं वो करेंगे। ये जो हिंदी क्वेश्चंस हैं वो आपको HP panchayat Secretary एग्जाम में जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट देखने को मिल सकते हैं इस बार, क्योंकि हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी जो है वो कंडक्ट करवा रही है इस एग्जाम को एंड वहाँ पर आपको रिपीटेड क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे हिंदी के। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। थर्टी प्लस क्वेश्चन होंगे यहाँ पे, थर्टी प्लस क्वेश्चन एंड एक एक क्वेश्चन को मैं अच्छे से डिस्क्राइब करूंगा। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं, चलते हैं आगे। GK Trick APP को डाउनलोड कीजिए, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। यहाँ पर आज जो है वो फिफ्टी परसेंट जो है डिस्काउंट चला हुआ है, तो आप जो है वो इंडिया जीके के नोट्स और एचपी जीके के नोट्स जो है परचेज कर सकते हैं। यानी कि सोलह अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस को जो है ये ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। तो आप इसको जो है वो परचेज कर सकते हैं, ठीक है। तो आगे चलता हूँ मैं। देखो यहाँ पे तीन सेट में लेकर आया हूँ, कम से कम थर्टी थ्री क्वेश्चन है। एक एक क्वेश्चन को मैं यहाँ पे अच्छे से सॉल्व कराऊंगा। देखो कृष्ण शब्द का विलोम शब्द क्या होता है? तो देखो कृष्ण शब्द का जो विलोम शब्द होता है वो शुक्ल होता है। क्या होता है? शुक्ल होता है। विलोम शब्द होता क्या है? अपोजिट वर्ड, जिसको हम क्या बोलते हैं इंग्लिश में? एंटोनिम्स बोलते हैं। ये आपको याद रखना है। तो जैसे कृष्ण शब्द का उल्टा आता है शुक्ल, शुक्ल आता है। उसी तरह से श्वेत शब्द का जो विलोम शब्द आता है वो आपका श्याम आता है। क्या आता है? श्याम आता है। ये आपको याद रखना। तो कृष्ण का विलोम शब्द शुक्ल, श्वेत का विलोम शब्द श्याम। अब देखिए श्री रामचरितमानस के रचयिता कौन है? रामचरितमानस के रचयिता है आपके महर्षि तुलसीदास। ये आपको याद रखना। तो महर्षि तुलसीदास जो है वो रामचरितमानस के रचयिता है। महाभारत के रचयिता कौन है? महाभारत के रचयिता है वेदव्यास जी। वेदव्यास जी जो है वो महाभारत के रचयिता है। महाभारत को हम जय संहिता भी बोलते हैं, जय संहिता भी जो है इसको बोलते हैं, ये भी याद रखना है। रामायण के रचयिता कौन है? वाल्मीकि जी, ये आपको याद रखना है। तो रामचरितमानस के रचयिता महर्षि तुलसीदास, महाभारत के रचयिता वेदव्यास जी, रामायण के रचयिता वाल्मीकि जी, ये आपको, ये आपको याद रखना है। मेघदूत के रचयिता, ये भी आपको याद रखना है, ये इनके रचयिता है कालिदास, ये आपको याद रखना है। अभिज्ञान शकुंतलम के रचयिता, वो भी कालिदास ही है, अभिज्ञान शकुंतलम के रचयिता, ये भी याद रखना है। हाथ का तत्सम रूप, हाथ का तत्सम रूप, तत्सम का मतलब होता है यानी कि कोई शब्द संस्कृत में लिखा जाए तो उसको तत्सम बोलते हैं, ठीक है। तो हाथ का तत्सम रूप होता है हस्त, हस्त। अब जैसे घर का तत्सम रूप क्या होता है? गृह। तो हाथ को हम जो है वो संस्कृत में कैसे लिखते हैं?
हस्त के रूप में। तो ये जो है आपका संस्कृत वाला शब्द ये तत्सम होता है और ये हिंदी वाला शब्द ये आपका तद्भव होता है। अगर पूछा गया हा हस्त का तद्भव रूप तो वह हाथ होता है। अगर पूछा गया गृह कैसा शब्द है, वो तत्सम शब्द है, और इसका जो तद्भव शब्द होता है हिंदी शब्द यानी कि घर होता है। ये आपको याद रखना है। पक्षी शब्द का बहुवचन क्या है? पक्षी शब्द का बहुवचन, तो बहुवचन को आपने याद रखना है। वचन जो होते हैं वो दो तरह के होते हैं, एक एक वचन होता है, एक बहुवचन है। तो एक वचन इसमें क्या है? पक्षी, और बहुवचन में क्या होगा? बहुत सारे पक्षियों। क्या होगा? पक्षियों, याद रखना है। तो पक्षियों को हम ऐसे लिखते हैं। स्पेलिंग्स भी आप यहाँ पे लिखिएगा अच्छे से। शुक्ल की स्पेलिंग क्या होती है? इस तरह से लिखते हैं। श्याम हम इस तरह से लिखते हैं, तुलसीदास हम इस तरह से लिखते हैं, महर्षि हम इस तरह से लिखते हैं, रचयिता हम इस तरह से लिखते हैं, रामचरितमानस हम इस तरह से लिखते हैं, वेद व्यास हम इस तरह से लिखते हैं, वाल्मीकि हम इस तरह से लिखते हैं, हस्त हम इस तरह से लिखते हैं। ये स्पेलिंग्स भी आपको याद रखनी है। अब देखिए पूर्ण शब्द का पर्यायवाची क्या है? पूर्ण शब्द का पर्यायवाची, तो पूर्ण शब्द का पर्यायवाची है पूरा, सम, सर्व, अखिल, संपूर्ण, निखिल, समग्र, समस्त। तो पूर्ण शब्द के ये सारे के सारे जो है वो पर्यायवाची है। पूर्ण को बोलते हैं हम पूरा, का किसी कार्य को पूर्ण करना, पूरा करना, ये आपको याद रखना है। अब देखिए आंख मिलाना जो मुहावरे का अर्थ है, आंख मिलाना मुहावरे का अर्थ क्या है? तो आंख मिलाना मुहावरे का अर्थ है सामना करना, सामना करना या सामने आना। ठीक है, कोई आपसे आंखें मिला रहा है तो सामना कर रहा है वो आपका। ठीक है, ये आपको याद रखना। तो ये दस क्वेश्चन आपको या, आपको याद हो गए होंगे। अब अब आगे चलते हैं। योजना अनुसार का संधि विच्छेद। देखो योजना अनुसार का संधि विच्छेद हम करते हैं तो इसमें योजना आता है और अनुसार आता है। ना में आ की आवाज आ रही है और अनुसार में अ की आवाज आ रही है। तो ये जो आपका यहाँ पर संधि रहती है, कौन सी संधि रहती है यहाँ पे? योजना अनुसार में, योजना अनुसार में संधि रहती है आपकी दीर्घ संधि, दीर्घ संधि। देखो मैं संधि के प्रकार यहाँ पे बताता हूँ आपको थोड़ा सा। देखो संधि के अगर प्रकार की बात आती है तो यहाँ पे तीन प्रकार आते हैं, स्वर संधि, विसर्ग संधि एवं व्यंजन संधि। स्वर में ओनली जो है जितने भी स्वर होंगे ग्यारह स्वर, और व्यंजन में तैतीस व्यंजन आएंगे, और जो विसर्ग वाले होंगे वो विसर्ग वाले आएंगे। ठीक है, विसर्गे, ठीक है, याद रखना है। तो तीन प्रकार होते हैं संधि के। अब स्वर संधि की अगर बात की जाए तो इसके पांच प्रकार हैं। देखो दीर्घ संधि पहली, गुण संधि दूसरी, फिर आपकी वृद्धि संधि तीसरी, फिर आपकी यण संधि चौथी, फिर आपकी पांचवी संधि अयादि संधि। ये आपको याद रखना, स्वर के पांच भेद हैं स्वर संधि के।
ये आपको याद रखना है। तो योजना अनुसार जो है वो दीर्घ संधि के अंतर्गत आता है। किसके अंदर अंतर्गत आता है? दीर्घ संधि के अंतर्गत। यहाँ पर आ जमा अ होता है, ठीक है, याद रखना है। हिंदी व्याकरण के अनुसार कारकों के कितनी भेद है, की संख्या कितनी है? हिंदी व्याकरण में जो कारक हैं, कारक कौन कौन से हैं? कर्ता ने कर्म को करण के से के द्वारा संप्रदान को के लिए अपादान से जुदाई संबंधन का के की अधिकरण में पर संबोधन है। ये सब आपके क्या है? कारक चिन्ह है। तो हिंदी में कारक चिन्ह कितने हैं? आठ हैं। कितने हैं? आठ हैं, ये आपको याद रखना है। पुष्प की अभिलाषा कविता के लेखक कौन है? तो पुष्प की अभिलाषा के कविता के लेखक है माखनलाल चतुर्वेदी। माखनलाल चतुर्वेदी द्वारा कौन सी कविता लिखी गई है? पुष्प की अभिलाषा। हिम तरंगिणी, युग चरण, समर्पण के लेखक कौन है? तो देखो हिम तरंगिणी के, के लेखक कौन है, युगचरण के लेखक कौन है, समर्पण के लेखक कौन है? वो है माखनलाल चतुर्वेदी। तो माखनलाल चतुर्वेदी की हमने चार पुस्तकें पढ़ी, पुष्प की अभिलाषा, हिम तरंगिणी, युगचरण और समर्पण, ये कविताएं भी हैं, ठीक है। अब देखो गोदान, गबन, सेवा सदन, निर्मला, इनके रचयिता कौन है? तो गोदान, गबन, सेवा सदन और निर्मला के रचयिता हैं आपके मुंशी प्रेमचंद। काफी सारी यहाँ पे इनकी इंपॉर्टेंट बुक्स हैं, ये चार इंपॉर्टेंट बुक्स हैं यहाँ पे इनकी। अब देखिए कंजूस शब्द का विलोम शब्द क्या है? कंजूस शब्द का विलोम शब्द है उल्टा, उदार, जिसको हम दानी बोलते हैं, और शाह खर्च बोलते हैं, ठीक है। कंजूस शब्द का विलोम शब्द है। अब देखिए दवाई शब्द का बहुवचन क्या होता है? दवाइयाँ। क्या होता है? दवाइयाँ। ईदगाह कहानी किसके द्वारा लिखी गई? ईदगाह कहानी जो है वो मुंशी प्रेमचंद द्वारा जो है लिखी गई। तो ये पुस्तकें थी दोनों ही, और अभी ये कहानी की बात हो चुकी है। ईदगाह कहानी जो है वो मुंशी प्रेमचंद द्वारा जो है वो लिखी गई। पुरस्कार जो कहानी है वो किसके द्वारा लिखी गई? तो वो जयशंकर प्रसाद द्वारा द्वारा जो है लिखी गई, याद रखना है। पाजेब जो कहानी है, पाजेब जो कहानी है वो जैनेन्द्र कुमार द्वारा जो है वो लिखी गई थी, ये आपको याद रखना है। एक गीतांजलि जो पुस्तक है, गीतांजलि जो है पुस्तक है वो आपकी रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा जो है वो लिखी गई थी, ये आपको याद रखना है, ठीक है। आगे देखिए हवा का पर्यायवाची शब्द क्या है? हवा का पर्यायवाची शब्द है अनिल, वायु, पवन। अनिल, वायु और पवन जो है वह हवा का पर्यायवाची शब्द है। आग का पर्यायवाची शब्द क्या है? अग्नि, अनल, पावक, ठीक है। अग्नि, अनल, पावक, ये जो है आग का पर्यायवाची है। नौ दो ग्यारह होना, नौ दो ग्यारह होना का मुहावरे का अर्थ है तेजी से भाग जाना, तेजी से भाग जाना। नौ दो ग्यारह होना मतलब यहाँ से भाग जा, ठीक है। अब देखिए वह तेज दौड़ता है, वाक्य में क्रिया विशेषण क्या है? क्रिया विशेषण क्या है? विशेषण का मतलब विशेषता कोई, और क्रिया जो है वो क्या हो रही है। तो यानी कि याद रखना कि तेज जो है यहाँ पे विशेषण है और क्रिया भी है। तेज जो है यहाँ पे क्रिया विशेषण है, तेज दौड़ता है।
स्वागत का संधि विच्छेद, अगर स्वागत का हम संधि विच्छेद करते हैं तो सु अजमा आगत होता है। अगर पूछा गया इसमें आपका कौन सा संधि लग रहा है, तो यहाँ पे उ जमा आ यानी कि आपका स्वर संधि लग रहा है, और स्वर संधि में भी आपका जो है वो यण संधि जो है यहाँ पे लगती है, ये आपको याद रखनी है। पानी का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? पानी का पर्यायवाची शब्द है न जल, पय, नीर, वारी, अंबु। पानी का पर्यायवाची जल, पय, नीर, वारी, अंबु है। समीर का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? हवा, वात, मारुत, पवन, समीरन। हवा, वात, मारुत, पवन, समीरन। बड़ा शब्द का विलोम शब्द है, बड़ा का विलोम शब्द है छोटा। गर्मी, गर्माहट, गर्म, गर्माना कौन सा शब्द विशेषण है? इनमें से चारों में से कौन सा शब्द विशेषण है? तो गर्म शब्द जो है वो आपका विशेषण है। जगदम्बा में कौन सी संधि है? तो जगत में हलंत और अंबा, यहाँ पर ये संधि बनती है, और ये आपकी क्या है? व्यंजन संधि है। क्या है? व्यंजन संधि है, ये आपकी संधि बनती है, तो हमें आपका हलंत लगता है। ठीक है, आप देखो चांद का पर्यायवाची शब्द क्या है? मयंक, शशांक, शशि। ठीक है, याद रखना है। एक हाथ दे एक हाथ ले, कहावत का अर्थ है नकद सौदा करना। क्या है? नकद सौदा करना। तो ये थे आज के हमारे हिंदी क्वेश्चन जो आपको इंपॉर्टेंट थे। टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कीजिए, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप वहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं। बुक्स मैंने कुछ डाली हुई है डिस्क्रिप्शन में, वो भी आप जो है वो ले सकते हैं। ठीक है, तो आज के वीडियो में बस इतने ही हिंदी क्वेश्चन थे। कल फिर मिलूंगा एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, आपका दिन शुभ हो। जय हिंद।